Welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin and आज की इस वीडियो में हम सभी देखने वाले हैं ba programme semester first से जो आपका सब्जेक्ट है ancient societies और ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशंस में आज हम Ancient Greece से जो आपकी मिनोन्स एंड माइसीनियन जो सिविलाइजेशंस हैं इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आपको बता दूं कि if you have any query और if you have any doubt you can message me on Instagram and you can also follow me on Instagram. मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और अगर आपको ये सारे नोट्स PDF फॉर्म में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल एकलव्य स्नातक 1 को ज्वाइन कर लीजिए सर्च मार के। एंड आगे बढ़ते हैं। सिलेबस की बात करें तो आज unit 4 हमारी लास्ट यूनिट है। अगर पहले की यूनिट्स आपको देखनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको PLAYLIST का लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से जाकर सारी वीडियोस को देख सकते हैं। और तो स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है। सो देखिए, सबसे पहले एक आपको मैप दिखाता हूँ। आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये मिनोन और माइसीनियन सेटलमेंट्स थी ये थी कहाँ पर आखिर, ठीक है। तो ये जितना भी आपको जो लाइट पर्पल कलर नज़र आ रहा है, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ठीक है, ये नीचे का ये वाला आइलैंड वाला एरिया, ये सारे एरियाज जो हैं आप कह सकते हो कि मिनोन्स एंड माइसीनियंस के एरिया में आते हैं। सो आपको समझ आ रहा है। आगे बढ़ते हैं अब हम, और यहाँ से याद रखिएगा कि जो मेडिटेरेनियन सी है वो बिल्कुल इसके लेफ्ट साइड में है। आगे बढ़ते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको मिनोन सिविलाइजेशन के बारे में बताना चाहूँगा। सो मिनोन सिविलाइजेशन बाकी की जो सिविलाइजेशन से थोड़ी सी अलग है, क्योंकि अभी तक हमने ये देखा था ज़्यादातर सिविलाइजेशन जो है वो रिवर्स के आसपास उनका डेवलपमेंट हुआ था। बट मिनोन सिविलाइजेशन जो है वो ग्रीस के अंदर जब ब्रॉन्ज एज चल रही थी इनिशियल फेज में, जब ये मिनोन्स आए थे, ये एक आइलैंड है जो कि क्रेट नाम की जगह पर था। अब क्रेट कहाँ पर है आपको मैंने मैप पे दिखाया था, ये देखिए ये साउथ में क्रेट है, ठीक है, ये क्रेट है। सो यहाँ पर ये रहना स्टार्ट हुए इनकी सेटलमेंट्स। जो क्रेट की लोकेशन थी वो मेडिटेरेनियन सी के ईस्ट साइड में थी, ठीक है, जो कि आपको मैंने दिखाया। और काफ़ी कॉम्प्लेक्स सोसाइटी थी इनकी, इनका आर्ट एंड आर्किटेक्चर काफ़ी यूनिक था। मिनोन्स ने काफ़ी डेवलपमेंट किया वेस्टर्न यूरोपियन जो सिविलाइजेशन है उसके डेवलपमेंट में, और सिविलाइजेशन को दोबारा से जो डिस्कवर करने का काम जाता है ट्वेंटी सेंचुरी में, वो जाता है एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट है आर्थर इबॉन्स, जिन्होंने नोसोस, नोसोस नाम की जो जगह है उसको एक्सकेवेट किया था और हमें फिर बताया था बहुत कुछ उसके बारे में। अब आगे चलते हैं, मिनोन्स का ट्रेड कैसे होता था। सो मिनोन पीरियड में ट्रेड होता था क्रेट और जो इजियंस होते थे और जो मेडिटेरेनियन सेटलमेंट्स होती थी। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्रेट कहाँ पर है और मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ। वेट, सो ये आपका क्रेट है, यहाँ पर कुछ मेडिटेरेनियन सेटलमेंट्स रहती हैं, ये आपका एजियन सी है। सो इसी के आसपास ही ट्रेड चलता था। समझ आ गया आपको। अब आगे देखते हैं क्या होता है।
सो ट्रेड में होता क्या था कि एक तो क्रेट से बाहर जाकर भी ये लोग ट्रेड करते थे, साइक्लेट्स के साथ में, इजिप्ट के साथ में, साइप्रस के साथ में। एक्सपोर्ट किन चीज़ों का होता था? ऑलिव ऑयल का, वाइन का, टिम्बर का, स्टोन वेसिस का। और इंपोर्ट किसका होता था? मेटल का, रॉ मटेरियल्स का, जिससे वो टूल्स और वेपन्स बनाते थे, बहुत सारे आर्ट वर्क्स करते थे, जैसे कि कॉपर साइप्रस से आता था, सिल्वर जो है वो सिक्लेट से आता था। सो देखिए ये ट्रेड रूट्स हैं, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन जिस टाइम पे थी उस टाइम के ये ट्रेड रूट्स हैं। सो ये हमारा क्रेट है, यहाँ से इजिप्ट में भी ये ट्रेड कर लेते थे, साइप्रस में भी ये जो है आपका ट्रेड कर लेते थे, ठीक है। सो इस तरीके से आपको समझना है, ये आपके ट्रेड रूट्स थे जो उस टाइम पे ये लोग करते थे। मिनोन्स जो थे वो पैलेसेस बनाते थे। सो एट अबाउट 2000 बीसी जो पहला मिनोन पैलेस है वो बनाया गया था। चार इंपॉर्टेंट जो मिनोन पैलेसेस हैं उनके नाम कुछ ऐसे, नोसोस है, फाइस्तोस है, मालिया एंड जकरोस है। सो ये चार पैलेसेस इन्होंने बनाए थे, ठीक है, जिसमें से आप देख सकते हो कि जो नोसोस है वो ये वाला है, बाकी के जो हैं आप यहाँ से देख सकते हो। सो ये इनके पैलेसेस ये बनाया करते थे। सो हुआ क्या, बहुत अर्थक्वेक्स वगैरह आए, फायर्स हुई, ठीक है, डिस्ट्रक्टिव अर्थक्वेक्स थे। दोबारा इन पैलेसेस को बनाया गया अबाउट 1700 बीसी, और ये जो दोबारा से जो सेकंड पैलेसेस बनाए गए ये लगभग 1450 तक टिके। उसके बाद दोबारा कोई अर्थक्वेक आया होगा या कोई फायर लगी होगी, इन्वेजन हुआ होगा, जिससे कि फिर ये टूट फूट हुई इसमें। और जो ये पैलेस होते थे, ये मैन मोन्यूमेंटल बिल्डिंग्स जो होती थी, इसमें बहुत बड़ा एक रेक्टेंगुलर कोर्ट होता था, बहुत सारे रूम्स होते थे एंड कोलोनेट्स होते थे, स्टेयर केसेस होते थे ऊपर जाने के लिए, ड्रेनेज सिस्टम काफ़ी अच्छा था, लाइट वेल्स होते थे, थिएटर भी होता था भाई जाके मतलब कोई पब्लिक वहाँ पे एंजॉय कर सके। ब्यूटीफुल वॉल पेंटिंग्स होती थी जो कि हमें काफ़ी एवरीडे की जो लाइफ होती है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देती थी। ये देखिए आप उनकी मिनोन्स की पेंटिंग को कितने सुंदर तरीके से इन्होंने बना रखा था। अब आगे चलते हैं, ट्रेड और एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में सबसे मतलब समझते हैं। सो हर पैलेस जो होता था वो किंग का रेसिडेंस माना जाता था और वहीं पे लोकल एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह भी चलता था। ट्रेड सेंटर्स जो होते थे, मैं आपको बताऊं, वहां पर वाइन, ऑयल, ग्रेन और कुछ प्रीशियस मेटल्स और सेरामिक्स को लाया जाता था। और मैं आपको बताऊं कि ये एक रिलीजियस सेंटर भी माना जाता था, क्योंकि जो पैलेस में जो मतलब मतलब जो रहता है, ठीक है, और वहाँ पे बहुत सारे लोग काम भी करते हैं, जैसे स्टेट ऑफिशियल्स होते थे, सर्वेंट्स होते थे, स्किल्ड वर्कमैन होते थे। मार्केट सिस्टम अभी यहाँ पर इमर्ज अच्छे से नहीं हुआ था। साइप्रस को अगर मैं बताऊं तो वो एक कॉपर सप्लायर था, बट जो टिन होता था वो बहुत दूर दूर से आता था। सो अगर ट्रेड ना होता तो दूर दूर तक इनके कनेक्शंस भी नहीं बनते, जैसे ब्रिटेन, अफगानिस्तान। और मिनोन इकोनॉमी जो है वो इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाती अगर लंबा ट्रेड ना होता।
कुछ मिनोन्स जो थे वो इजिप्ट में रहे, ठीक है, एज मर्सनरीज, और हम जिसको हम आर्टिस्ट कहते हैं, जिनको हम मिनोन फ्रेस्कोस कहते हैं, यानी कि वॉल पेंटिंग्स जो बनाई जाती थी वो इजिप्ट से हमें मिली है। तो हाउएवर ऐसा माना जाता है कि it was the Near Eastern merchants and craftsman who travel to the Minoan Crete, ठीक है। सो आगे अगर मैं आपको बताऊँ हाउस होल्ड की, मतलब मैं आपको बताऊँ हाउस होल्ड से ही सारा कुछ बनाया जाता था, ये मेन यूनिट होती थी प्रोडक्शन की न्यूलिथिक पीरियड से। सो हुआ क्या कि म, म, अगर मैं आपको बताऊं, thus the specialization and competition were at the level of the household and regulated by the local needs and the demands of community. जो भी कंपटीशन चलता था वो हाउस होल्ड लेवल पर चलता था, ठीक है, डिमांड होती थी जिस चीज़ की वो वहां पे बनाई जाती थी। फिर है society and religion. So religion जो था मिनोन्स का वो काफ़ी स्केची है, कुछ हमें आर्ट वगैरह आर्किटेक्चर और आर्टिफैक्ट से मिलता है, पता चलता है रिलीजियस सेरेमनीज ये लोग करते थे, कुछ रिचुअल्स होते थे जैसे कि pouring of libations, food offer करना, प्रोसेशंस, फीस्ट, स्पोर्टिंग इवेंट्स जैसे कि बुल लीपिंग वगैरह, ये रिलीजन से ही इनके रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। नेचुरल फोर्सेस जो होती थी उनको हो सकता है कि माना जाता हो, जैसे कि ये माना गया है कि ये मदर अर्थ गोडेस वगैरह की एक मूर्ति मिली है, हो सकता है उसकी ये पूजा करते हो, ठीक है। कुछ एक मेल मूर्तियां भी मिली हैं जो कि बहुत सारे एनिमल्स को होल्ड कर रही हैं, माना जाता है हो सकता है ये इनकी वर्शिप करते हो। जो अर्ली मिनोन्स होते थे उनकी हायरार्की काफी वीक हुआ करती थी, बहुत सारे मल्टीपल ग्रुप्स थे जो पावरफुल थे। मिनोन्स जो थे वो पोलिस्थेटिक्स थे, क्योंकि माना जाता है ये दो से ज्यादा भगवानों को मानते होंगे, बुल फाइटिंग वगैरह भी दिखाया जाता था, और एक स्पोर्ट भी था ये, और एक रिलीजियस सेरेमनी भी होती थी। सो ये इसमें आता है। मैं कुछ पीरियड्स बता देता हूँ आपको। प्री पैलेटियल पीरियड था इसका जो 2600 से 1900 तक का था। इस टाइम पे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ, ट्रेड होने लगा था इजिप्ट से और ईस्ट जो एरियाज थे, पॉपुलेशन बढ़ने लगी थी और सोशल एक स्ट्रक्चर बनने लगा था। फिर आता है ओल्ड पैलेटियल पीरियड 1900 से 1700 बीसी। इस टाइम पे कुछ रीजनल प्लेसेस जैसे कि नोसोस, फेस्टोस, जैक्रोस, यहाँ पे इनका डेवलपमेंट होने लगा था, ठीक है, ये आप मान के चलिए। और इसके अलावा न्यू पैलेटियल पीरियड आता है 1700 से 1450, ठीक है। ये अर्थक्वेक वगैरह होते हैं जिसकी वजह से बहुत सारे जगहों पर जो पैलेसेस वगैरह थे, कुछ पार्ट्स थे वो टूट गए, क्रेट और एजियन जो रीजन है वहां पे, ठीक है। और मैं अगर आपको बताऊं, फिर पोस्ट पैलेटियल पीरियड आता है 1450 से 1100 तक। सो माइसीनियंस जो थे फ्रॉम मेनलैंड ग्रीस, ठीक है, वो आते हैं क्रेट पर कब्जा करते हैं। माइसीनियंस जो है वो, मतलब उन्होंने पैलेस कल्चर बनाया, इसके अलावा जो नोसोस था उसको काफ़ी अच्छे से फ्लरिश किया, ठीक है। सो मिनोन से इन्होंने बहुत कुछ सीखा। अब मैं आपको आगे बताऊंगा।
कि कोई ये नहीं जानता कि मिनोन सिविलाइजेशन का एंड कैसे हुआ, पर माना जाता है एक वोल्केनिक एक्सप्लोजन हुआ था, ज्वालामुखी फटा था, जिसकी वजह से ये सिविलाइजेशन एंड हो गई। और उसके बाद जितना भी कंट्रोल था ये जो क्रेट नाम की जगह का, वो माइसीनियंस के पास आ गया। सो अब ये माइसीनियंस कौन है, इनके बारे में भी हम समझ लेते हैं। <clears throat> तो माइसीनियंस का जो एरिया था, मैं आपको बताऊं, ये जगह है माइसीन है, ठीक है। ये जगह इनकी इंपॉर्टेंट थी, आप एक तरीके से कैपिटल समझ लो। सो माइसीनियंस जो है वो ग्रीस के मेनलैंड में रहते थे, ठीक है, पेलोपोनेस पेनिनसुला में, और वो ट्रेड करते थे मिनोन्स के साथ में। काफी कुछ सीखा था उन्होंने मिनोन्स से। अब काफी एग्रेसिव थे ये, वॉर लाइक एकदम बंदे थे भाई। फोर्ट्रेस बनाते थे ऊंचे ऊंचे हिल टॉप्स के ऊपर किले बनाते थे। सिटीज जो होती थी वो फोर्टिफाइड होती थी इनकी, और सबसे बड़ी जो सिटी है वो माइसेने है। और इन्होंने राइटिंग सिस्टम जो है वो मिनोन्स से ही अडॉप्ट किया था, यानी कि बहुत कुछ इन्होंने मिनोन्स से जो है सीखा था। ये इन्होंने कुछ चीजें बनाई थी जो मैं आपको सामने दिखा रहा हूं। आगे चलते हैं। <clears throat> मिनोन्स ने बड़े-बड़े पैलेसेस बनाए थे, बट जो माइसीनियंस थे उन्होंने मेगारोन्स बनाए थे, यानी कि ग्रेट रूम्स, बड़े-बड़े रूम्स, जिनको किंग हॉल भी कहा जाता था, यानी कि जहां पर राजा रहता था। फिर उसके बाद एक और हमें यहाँ पे कुछ आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स मिलते हैं माइसीनियंस के, जिनको थोलोस कहा जाता है, जो कि बड़े-बड़े मैसिव टॉम्ब हुआ करते थे। माइसीनियंस जो होते थे वो जली हुई आइटम्स गॉड्स को ऑफर करते थे, ठीक है, जबकि मिनोन्स ऐसा नहीं करते थे। मिनोन्स ने बहुत ज्यादा श्राइन्स बनाए थे अपने घरों से दूर, माइसीनियंस ने ऐसा नहीं किया था। देखो पैलेसेस जो होते थे इनके, उससे दूर बनाए थे इन्होंने। मिनोन और माइसीनियन रिलीजन माना जाता है मिक्सचर था अलग-अलग कल्ट्स का, बहुत सारे भगवानों की पूजा करते थे, अलग-अलग प्रैक्टिस चलती थी, कम्युनिटी वर्शिप होती थी, रिचुअल सेरेमनीज बहुत सारी होती थी। माइसीनियंस क्या है कि भाई इनका एक हायरार्किकल जो कॉम्प्लेक्स था, काफी ज्यादा पॉलिटिकल सिस्टम, बट मिनोन्स का ऐसा नहीं था, ओके। और ये कोलैप्स हो जाता है 1100 तक आते आते, तो 1100 तक आते आते इनका ये कोलैप्स हो गया था। और उसके बाद जो नेक्स्ट फेज आता है माइसीनियंस का, वो अर्ली फेज है, मैं आपको सबसे पहले बताऊं तो इसमें होता क्या है कि जो ग्रीक मेनलैंड जो आप कह सकते हो कि जो लोग थे वो माइग्रेट करते हैं और माइसीन नाम की जगह पर आते हैं। एग्रीकल्चर यहाँ पर होने लगता है, पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ने लगती है, ट्रेड डेवलपमेंट होता है, एक हायरार्की वाला सोशल सिस्टम बनने लगता है। मिनोन्स और माइसीनियंस आपस में मिलते हैं। फिर मिडल एज आती है इनकी 1600 से 1400 तक की। फिर होता क्या है, after the eruption of Thera Mycenaeans की पावर बढ़ती है। बरियल साइट्स हमें ये बताती है कि माइसीनियन लीडर्स जो होते थे उन्होंने रीजन पे कंट्रोल कर लिया था, उन्होंने अपने ट्रेड को बढ़ाया। Chariots begin to seen, chariots वगैरह दिखने लगे 1600 तक। और एक सेंचुरी बाद बड़े बड़े टॉम्स बनाए जाने लगे जिनको ग्रेट थोलोस कहा जाता था, ठीक है। माइसीनियंस ने नोसोस पर कंट्रोल कर लिया।
और इसके अलावा मिलेटोस और रोड्स जो थे वो काफ़ी पावरफुल एस्टेब्लिशमेंट मानी जाती है। लेटर या लेट पीरियड आता है 1400 से 1200, मिनोन इन्फ्लुएंस जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया था, ठीक है, बहुत ज़्यादा था। और होता क्या है कि भाई द हिट्टीज ऑफ एनाटोलिया, ठीक है, जो आज की डेट में टर्की का जो हिस्सा है, तो वहां से कौन था, द हिट्टीज ऑफ एनाटोलिया, उनका लगातार कॉन्फ्लिक्ट होता था माइसीनियंस के साथ में। Refer to the later as Ahhiyawa which probably become the root of the Greek word Achaean, यानी कि Homer's generic word for Greek, and Milavinda, ठीक है, Mycenaeans of Miletos, there was direct contact with Egypt, यानी कि इन लोगों के साथ इनका पंगा होता रहता था और माइसीनियंस का इजिप्ट के साथ भी काफी अच्छा खासा कंट्रोल था। और माइसीनियन कल्चर कैसे खत्म हुआ, कई स्कॉलर्स बताते हैं कुछ नेचुरल डिजास्टर्स आए होंगे, जैसे अर्थक्वेक्स आया होगा, कोई वोल्केनो फटा होगा, कोई सुनामी आई होगी, पॉपुलेशन ज्यादा हो गई होगी, सोशल पॉलिटिकल अनरेस्ट होगा, इन्वेजन्स हुए होंगे फॉरेन ट्राइब्स के और अलग-अलग जो सी पीपल्स होते थे उनके, हो सकता है क्लाइमेट चेंज हो गया हो, या हो सकता है कि ये सारी चीजें एक साथ हो गई हों। माना जाता है कि जो माइसीनियंस का पहले सिस्टम था वो काफी कॉम्प्लेक्स था, ठीक है, और जो मतलब माइसीनियंस की सोसाइटी थी वो काफी कॉम्प्लेक्स थी। मिलिट्री एंड इकोनॉमी इंस्टीट्यूशन जो था वो काफी ज्यादा बहुत पावरफुल था, वेल्दी था। सबसे टॉप पर जो माना जाता था उसको वेनेक्स कहते थे, जो लॉर्ड होता था, उसके अंडर में बहुत सारे हाई रैंक ऑफिशियल्स होते थे, जैसे कि लॉयर्स होते थे जिनको कमांडर्स भी कहा जाता था, और, और टेलेस्टाई होते थे जिनको प्रीस्ट कहा जाता था, और कोरेटे होते थे जो कि रीजनल मैनेजर होता था, जो सारे कलेक्शन, प्रोडक्शन और ये सब चीजों को देखता था। फिर क्या है, ये ऑफिशियल जो होते थे इनको लैंड मिलता था अपने लॉर्ड से, यानी कि जो वेनेक्स होता था, और इन रिटर्न वो अपनी सर्विस देते थे। समझ आ रहा है आपको? और यानी कि वो काम करते थे, बदले में इनको लैंड मिलता था। मिलिट्री इन्फॉर्मेंट्स जो होता था, इन्फोर्समेंट और जो मतलब जो भी चीजें होती थी, ठीक है, वो मिलिट्री क्लास का काम होता था जिसको हेकेटाई कहा जाता था। विलेजेस जो होते थे, ठीक है, वो लोकल मजिस्ट्रेट के अंडर में आते थे जिसको पसीरेव कहा जाता था। माना जाता है 1100 तक आते आते एनीवे माइसीनियंस जो है वो धीरे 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 अपनी टेरिटरीज को खो रहे थे ग्रीस के अंदर और ईस्ट और वेस्ट में फैल गए। जो उनके पैलेसेस थे वो टूटे फूटे हमें मिलते हैं, रुइंड लैंड्स हैं, रुइंड उनके पैलेसेस हैं। एक मिस्ट्री बन के रह गई है ग्रीक हिस्ट्री के अंदर जो आज तक कभी कोई अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया। सो यही आज के हमारी वीडियो थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके आप जरूर बताना। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद।